ओम शांति। आज बाबा के आठ एक दो हज़ार बाईस के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने कहा है, बाप के समीप आने के लिए सदा याद की यात्रा में रहना है। रात को जाग कर के भी बुद्धि की ये यात्रा जरूर करनी है। दूसरा बाबा ने कहा, सच्चे सच्चे ब्राह्मण बन, आप कास्ट नहीं, सच्चे सच्चे ब्राह्मण बन। हम्म, क्या करना है? सच्चे सच्चे ब्राह्मण तो हम सभी हैं। इक्कीस कुल का उद्धार करना है और स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। काल पर विजय पाने के लिए इस पुरानी दुनिया में रहते इस पुराने खल से, माना देह अभिमान से ममत्व निकाल देना है। तो बाबा ने कहा, ये धारणा करनी है, पवित्र रहना, श्रीमत पर चलना है, बाबा की आज्ञा को मानना है। तो सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। मीठे बच्चे, ज्ञान रत्नों को धारण कर रूहानी हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी खोलते जाओ, जिससे सबको हेल्थ वेल्थ मिले। <clears throat> क्वेश्चन है, बाप का कौन सा कर्तव्य कोई भी मनुष्य आत्मा कर नहीं सकते? आंसर, <clears throat> आत्मा को ज्ञान का इंजेक्शन लगाकर उसे सदा के लिए निरोगी बनाना। यहाँ तो बार बार लगवाना पड़ता है, आज तबीयत ठीक हो गई, कुछ दिनों के बाद फिर खराब होगी या कुछ और बीमारी आएगी, फिर फिर इंजेक्शन लगवाना पड़ता है। शिव बाबा एक ही बार संगम युग पर ऐसा इंजेक्शन लगा देते हैं जो इक्कीस जन्मों के लिए निरोगी बना देते हैं। यह कर्तव्य कोई भी मनुष्य नहीं कर सकते। जो आत्मा को निर्लेप मानते वो ज्ञान का इंजेक्शन कैसे लगाएंगे? यह कर्तव्य एक अविनाशी सर्जन का ही है, जो ऐसी ज्ञान योग की दवाई देते हैं जिससे आधा कल्प के लिए आत्मा और शरीर दोनों ही हेल्दी वेल्दी बन जाते हैं। गीत के बोल हैं, ये वक्त जा रहा है, करना है जो भी कर ले, ये वक्त जा रहा है। ओम शांति। ये किसने कहा कि बाकी थोड़ा समय है? बहुत गई अब थोड़ी की भी थोड़ी रही। अब तुम इस पुरानी दुनिया में बैठे हो, यहाँ तो दुख ही दुख है, सुख का नाम निशान ही नहीं। सुख है ही सुख धाम में, कलयुग को कहते हैं दुख धाम। अब बाबा कहते हैं, जबकि मैं आया हूँ तुमको सुख धाम में ले चलने के लिए, तो फिर क्यों रुके हुए हो? दुख धाम से क्यों दिल लगी हुई नहीं है? क्यों दिल लगी हुई है? सुखधाम को क्यों याद नहीं करते? शिव बाबा को क्यों याद नहीं करते? दुख धाम के भातियों से अथवा इस पुराने शरीर से क्यों दिल लगी है? हम आए हैं तुमको सुखधाम में ले चलने के लिए। सन्यासी कहते हैं इस दुनिया का सुख तो काग विष्ठा के समान है, इसलिए उनका संन्यास करते हैं। तुम बच्चों को अब सुख धाम का साक्षात्कार हुआ है। ये पढ़ाई है ही <clears throat> सुख धाम के लिए, और इस पढ़ाई में कोई तकलीफ भी नहीं है। बाप को याद करना है, इस याद से ही तुम निरोगी बनेंगे। तुम्हारी कायाकल्प वृक्ष समान बड़ी होगी। यह जो मनुष्य सृष्टि का झाड़ है, <clears throat> उनकी आयु पाँच हजार वर्ष है। उसमें आधा कल्प सुख, आधा कल्प दुख है। दुख तो आधा कल्प तुमने देखा। बाप कहते हैं पवित्र दुनिया में चलना है, हाँ चलना है सबको, तो पवित्र बनो। श्री मत कहती है यह विष की लेन देन छोड़ दो, ज्ञान और योग की धारणा करो। जितना ज्ञान रतन धारण करेंगे उतना निरोगी बनेंगे। <coughs> तो बाबा ने समझाया है, ये रूहानी हॉस्पिटल भी है तो यूनिवर्सिटी भी है। परमपिता परमात्मा आकर रूहानी हॉस्पिटल और यूनिवर्सिटी स्थापन करते हैं। हॉस्पिटल तो दुनिया में बहुत हैं, लेकिन ऐसा हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी दोनों इकट्ठी कहीं नहीं होती। यहाँ ये वंडर है, हॉस्पिटल और यूनिवर्सिटी हेल्थ और वेल्थ इकट्ठी मिलती हैं। फिर क्यों नहीं इस खजाने को लेने के लिए खड़े हो जाते? आजकल करते अचानक ही विनाश आ जाएगा। बाप श्रेष्ठ श्रेष्ठ मत देते हैं, तुम गवर्नमेंट को भी समझाओ। इस समय बेहद का बाप ऐसी हॉस्पिटल और यूनिवर्सिटी खोलते हैं जो सबको हेल्थ वेल्थ दोनों मिले। गवर्नमेंट भी हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी खोलती है, उनको समझाओ। इस जिस्मानी हॉस्पिटल खोलने से क्या होगा? यह तो आधा कल्प से चलती आई है और मरीज भी बनते ही आए हैं। यह है फिर रूहानी हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी। इससे मनुष्य इक्कीस जन्मों के लिए एवर हेल्दी वेल्दी बन सकते हैं। <coughs> तो एजुकेशन मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर को भी समझाओ।
कि बेहद के बाप से, हाँ, बेहद के बाप ने कंबाइंड हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी दोनों खोली है। आपको भी राय देते हैं ऐसे खोलो तो मनुष्यों का कल्याण हो जाए। बाकी ये बीमारियां आदि तो जब से रावण राज्य शुरू हुआ है तब से शुरू हुई है। आगे तो वैद्य की दवाइयाँ थी, अब तो अंग्रेजी दवाइयाँ बहुत निकली हैं। यह है अविनाशी सर्जन, तो अविनाशी दवाई देते हैं। तब गाया जाता है क्या, ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अ-, अज्ञान अंधेर विनाश। तो ज्ञान इंजेक्शन रूहानी बाप ही लगाते हैं आत्माओं को, और कोई आत्माओं को इंजेक्शन लगाने वाला हो नहीं सकता। वो तो कह देते हैं आत्मा निर्लेप है, तो तुम समझाओ उस हॉस्पिटल और यूनिवर्सिटी में तो लाखों रुपया खर्चा लग जाता है। यहाँ तो खर्चे की बात ही नहीं, तीन पैर पृथ्वी चाहिए। जो कोई भी आए तो उनको समझाया जाए। बाप को याद करो तो एवर हेल्दी बनेंगे और चक्र को जानने से चक्रवर्ती राजा बनेंगे। धनवान होगा <clears throat> तो बड़ी हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी खोलेंगे, गरीब छोटी खोलेंगे। गवर्नमेंट कितनी खोलती है, आजकल तो टेंट आदि लगाकर भी पढ़ते हैं और दो तीन सेशन रखते हैं क्योंकि जगह नहीं है, पैसे नहीं हैं। इसमें खर्चे की कोई बात ही नहीं, कोई भी जगह मिले, कोई औजार आदि तो रखने नहीं हैं। बड़ी सिंपल बात है, पुरुष भी खोलते हैं, माताएं भी खोलती हैं। तो बाप कहते हैं तुम भी खोलो, हम्म? तुम ही खोलो, तुम ही संभालो, खोलो भी तुम ही, तुम भी संभालो, जो करेगा सो पाएगा, बहुतों का कल्याण होगा। बेहद का बाप श्रीमत देते हैं श्रेष्ठ बनने के लिए। बहुत हैं जो सुनते हैं परंतु करते नहीं, क्योंकि तकदीर में नहीं है। हेल्थ वेल्थ मिलती है बाप से। बाबा बैकुंठ की बादशाही देने आए हैं। हीरे जवाहर जवाहरात के महल मिलेंगे भारत में ही। लक्ष्मी नारायण का राज्य था, जरूर उन्हों को बाबा ने वर्षा दिया होगा। अभी तो कलयुग में दुख ही दुख है, फिर सतयुग की स्थापना मुझे ही करनी है। मनुष्य कोई हॉस्पिटल आदि खोलते हैं तो उद्घाटन करते हैं। बाप कहते हैं मैं तो हम्म, स्वर्ग का उद्घाटन करता हूँ। अब तुम श्रीमत पर स्वर्ग के लायक बनो। कल्प कल्प तुम लायक बनते हो, ये नई बात नहीं है। देखा जाता है गरीब बहुत आते हैं, बाबा भी कहते हैं मैं गरीब निवाज हूँ। साहूकारों के पास धन बहुत है, इसलिए वो समझते हैं हम स्वर्ग में बैठे हैं। भारत गरीब है, उनमें भी जो अधिक गरीब हैं उन्हों को ही बाप उठाते हैं। साहूकारों को तो नींद, साहूकार तो नींद में सोए पड़े हैं, अज्ञानता की नींद में सोए पड़े हैं। कितना ज्ञान और योग बाबा सिखाते हैं। तीसरा नेत्र भी बाबा देते हैं, जिससे तुम सारे चक्र को जान जाते हो। बाकी सब घोर अंधियारे में हैं। ड्रामा के आदि मध्य अंत का किसी को भी पता नहीं है। पतित पावन बाप को ही भूल गए हैं। शिव परमात्मा के लिए कह देते हैं ठिक्कर भित्तर में है। तुम जानते हो अभी सब की क्यामत का समय है। आग में जल मर खत्म होंगे, फिर सबको वापस ले जाऊंगा साथ में। मैं पंडा आया हुआ हूँ, तुम पांडव सेना होना। वह जिस्मानी यात्रा पर ले जाते हैं, वो जन्म जन्मांतर करते आए हैं। यह है रूहानी तीर्थ, इसमें चल-, चलना फिरना नहीं पड़ता। बाप कहते हैं मुझे याद करो, रात को भी जाग कर के मुझे याद करो, मेरे साथ बुद्धि योग लगाओ, नींद को जीतने वाले बनो। साकार बाबा रात को जाग जाग करके बाप को याद करते थे, तो फॉलो फादर। नींद को जागने वाले बनो तो तुम नज़दीक आते जाएंगे बाबा के, हम फिर नज़दीक आते जाएंगे। वह हैं कुख वंशावली ब्राह्मण, तुम हो ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण। अभी तुम रूहानी यात्रा में तत्पर हो, तुम्हें पवित्र रहना है। वह ब्राह्मण लोग खुद ही अपवित्र हैं, तो औरों को पवित्र बना ना सके। तुमको तो पवित्र रहना है। रुद्र ज्ञान यज्ञ में पवित्र ब्राह्मण ही रहते हैं। वो ब्राह्मण लोग भल मंदिरों में रहते हैं, नाम ब्राह्मण हैं, तो देवताओं की मूर्ति को हाथ लगा सकते हैं और उनको स्नान आदि भी कराते हैं, <clears throat> परंतु वह पतित हैं। बाकी और जो मनुष्य मंदिर में जाते हैं वह अगर नाम के ब्राह्मण नहीं तो उनको हाथ लगाने नहीं देते। ब्राह्मणों का मान बहुत है, परंतु हैं पतित विकारी। कोई कोई ब्रह्मचारी होंगे तो बाप आकर समझाते हैं, सच्चे सच्चे ब्राह्मण ब्राह्मणियाँ वह हैं जो 21 कुल का उद्धार करे। कन्या अगर उद्धार करती होगी, उनके माँ बाप भी होंगे। ये माँ बाप सिखलाते हैं तुम 21 पीढ़ी स्वर्ग की मालिक बन सकती हो। बच्चे जानते हैं बाप है गुप्त। शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा हमको सब राज समझाते हैं। यह दादा तो धंधा आदि करता था, अब बहुत जन्मों के अंत के जन्म के भी अंत में आकर शिव बाबा ने प्रवेश किया और इन द्वारा ही ज्ञान सुनाते हैं, तो यह है रथ। शिव बाबा है रथी। अब निराकार परमात्मा समझाते हैं, यह रथ बहुत जन्मों का पतित है, तो पहले पहले यही पावन बन जाते हैं, नज़दीक में हैं। ये ऐसे नहीं कहते कि मैं भगवान हूँ, ब्रह्मा नहीं ऐसे कहता मैं भगवान हूँ, भगवान मुझ में आते हैं। ये कहते मेरा यह बहुत जन्मों के अंत का भी जन्म है, वानप्रस्थ अवस्था है, पतित है। बाबा ने इनमें प्रवेश किया है। अब बाप कहते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, मैं तुमको बताता हूँ। यह भी बुद्धि में आता है पतित पावन परम पिता परमात्मा ही है, वो बाप भी है, टीचर भी है और गुरु भी है। सारे ड्रामा के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। तुम जानते हो बाबा हमको साथ ले जाएंगे। इस बाप टीचर गुरु की राय लेने से तुम ऊंच पद पाएंगे। कितना अच्छी रीति समझाते हैं। कोई तो धारणा कर श्रीमत पर चलकर ऊंच पद पाते हैं, जो श्रीमत नहीं मानते वो ऊंच पद भी नहीं पाते। बाबा कहते हैं सुख धाम और शांति धाम को याद कर इस दुख धाम को भूलते जाओ, अपने को अशरीरी समझो। अब हम वापस जा रहे हैं, बाबा लेने आए हैं। हर एक को अपना अपना पार्ट रिपीट करना है। हर एक की आत्मा में अविनाशी पार्ट है, हर आत्मा अविनाशी पार्टधारी है। दुनिया में कब प्रलय होती नहीं, परिवर्तन होता है लेकिन प्रलय नहीं होती। यह दुख धाम है, फिर जाएंगे शांति धाम और सुख धाम में। यह बुद्धि में स्वदर्शन चक्र चलाते रहो और पवित्र रहो तो बेड़ा पार हो जाएगा। तुम काल पर विजय पा रहे हो, वहाँ तुम्हारी अकाल मृत्यु नहीं होती। जैसे सर्प पुरानी खाल छोड़ नहीं लेते हैं, वैसे तुम भी खाल बदल नहीं ले लेंगे। ऐसी अवस्था यहाँ बनानी है। पुराना चोला छोड़ने में दुख नहीं होना चाहिए, डर नहीं होना चाहिए, तो वो अवस्था यहाँ बनानी है। बस हम यही शरीर छोड़ स्वीट साइलेंस होम चले जाएंगे, हमको काल खा नहीं सकता। सर्प का मिसाल वास्तव में सन्यासी दे नहीं सकते। भ्रमरी का मिसाल भी प्रवृत्ति मार्ग वालों का है। कहते हैं सेकंड में जीवन मुक्ति दे सकते हैं जनक मिसल।
ये भी कॉपी करते हैं। जीवन मुक्ति में दोनों ही चाहिए। वह संन्यासी जीवन मुक्ति दे नहीं सकते, घर बार छोड़ के चले जाते हैं, कैसे देंगे? अब बाप कहते हैं चलो वापिस, मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे, नहीं तो सजाएं खानी पड़ेंगी और पद भी भ्रष्ट होगा। अंत में कोई की याद आई फिर पुनर्जन्म तो लेना ही है। यह है योग से हेल्थ और ज्ञान से वेल्थ। सेकंड में जीवन मुक्ति इसको ही कहा जाता है। फिर इतने पैसे बर्बाद करने, भटकने आदि की क्या दरकार है? इसलिए हेल्थ मिनिस्टर, एजुकेशन मिनिस्टर को समझाओ, तुम ये हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी खोलो तो तुमको बहुत फायदा होगा। जो करेगा सो पाएगा। साहूकारों का काम है साहूकारों का उद्धार करना। गरीब ही वर्षा लेते हैं, बाकी जो करोड़पति हैं उसके लिए कहा हुआ है क्या, किसकी दबी रही धूल में, किसकी राजा खाए, किसकी चोर लूट ले जाए, किसकी आग लगाए, सफली होगी उसकी जो ईश्वर धनी के नाम लगाए। पिछाड़ी में आग लगेगी, सब खत्म हो जाएंगे। तो क्यों ना विनाश के पहले कुछ कर लो तो कुछ पद भी मिलेगा। मरना तो है ही, ड्रामा का अंत भी होना है। बाबा कितनी अच्छी रीति समझाते हैं। नदियां तो चक्र लगाती रहती हैं, बाकी ब्रह्मपुत्रा तो यह ब्रह्मा ही ठहरा। मम्मा है सरस्वती, बाकी हैं ज्ञान गंगाएं। पानी की गंगाएं पावन कैसे बनाएंगी? वह कोई मेला नहीं, यह है सच्चा मेला। जबकि जीव आत्मा परमात्मा से मिलती हैं, तब कहते हैं आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला हो लिया जब सतगुरु मिले दलाल। अब जीव आत्मा का मेला परमात्मा से है। परमात्मा ने भी जीव का लोन लिया है, नहीं तो पढ़ाई कैसे? इसलिए उनको शिव भगवान कहा जाता है, जो इसमें प्रवेश कर ज्ञान देते हैं। सरस्वती को कहा जाता है God is of knowledge. Brahma को भी नॉलेज होगी, उनको नॉलेज देने वाला कौन? ज्ञान सागर। तुम्हारे पास ये नॉलेज नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार है, तो यह नॉलेज धारण कर श्रीमत पर चलना है। सारा मदार पवित्रता पर है, इस पर ही अबलाओं पर अत्याचार होते हैं। द्रौपदी ने पुकारा है, सहन करते करते 21 जन्मों के लिए नंगन होने से बच जाती हैं। गीता में भी है, मैं साधुओं का भी उद्धार करता हूँ, परंतु साधु लोग ये अक्सर सुनाते नहीं हैं। तुम जानते हो इस समय सारी दुनिया क्या बन गई? रिश्वतखोर बन गई है, इसलिए इन सब का विनाश होना ही है।
जिनको वर्षा लेना होगा वही लेंगे। बाबा को कई बच्चियां कहती हैं, हम गरीब घर में होती तो कितना अच्छा होता, साहूकार लोग तो बाहर निकलने नहीं देते। बाबा हम कन्याएं होती तो कितना अच्छा होता। माताओं को सीढ़ी उतरनी पड़ती है तो बाबा कहते हैं वर्षा ले लो। मनुष्यों को मरने में देरी नहीं लगती, आफतें आदि बहुत होंगी। आप सिर्फ अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो। चौरासी जन्म पूरे हुए, अब वापस घर चलना है या यहाँ ही गोते खाने हैं? मन मना भव मध्याजी भव। रावण के वर्षे को भूलो, रावण श्राप देते हैं। <clears throat> बाप कहते हैं बच्चे बनेंगे तो वर्षा पाएंगे। बाबा के हम बच्चे बनेंगे तो बाबा से वर्षा पाएंगे। श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो वर्षा कैसे पाएंगे? ये रूहानी हॉस्पिटल खोलते जाओ। जमीन पड़ी रहती है, किराए पर दें तो भी अच्छा है, बहुत फायदा है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार हैं, बाप के समीप आने के लिए रूहानी यात्रा पर रहना है। रात को जागकर भी यह बुद्धि की यात्रा जरूर करनी है। सेकंड पॉइंट, सच्चे सच्चे ब्राह्मण बन इक्कीस कुल का उद्धार करना है। स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। काल पर विजय पाने के लिए इस पुरानी खाल से ममत निकाल देना है। वरदान है आज का, रूहानियत द्वारा, रूह अर्थात आत्मा, तो रूहानियत द्वारा वृत्ति, दृष्टि, बोल और कर्म को रॉयल बनाने वाले बाप समान, ब्रह्मा बाप समान भाव। रूहानियत द्वारा वृत्ति, दृष्टि, बोल और कर्म को रॉयल बनाने वाले ब्रह्मा बाप समान भाव। ब्रह्मा बाप के बोल, चाल, चेहरे और चलन में जो रॉयल्टी देखी उसमें फॉलो करो। जैसे ब्रह्मा बाप ने छोटी, कभी भी छोटी छोटी बातों में अपनी बुद्धि व स्वयं, हम्म, बा-, ब्रह्मा बाप ने छोटी छोटी बातों में अपनी बुद्धि व समय नहीं दिया। उनके मुख से कभी साधारण बोल नहीं निकले। हर बोल युक्ति युक्त अर्थात व्यर्थ भाव से परे।
बोल व्यर्थ भाव से परे, अव्यक्त भाव और भावना वाले रहे। ब्रह्मा बाबा के बोल कर्म, उनकी वृत्ति हर आत्मा के प्रति सदा शुभ भावना, शुभ कामना वाली रही। दृष्टि से सबको फरिश्ते रूप में देखा, कर्म से सदा सुख दिया और सुख लिया। ऐसे फॉलो करो तब कहेंगे ब्रह्मा बाप समान। स्लोगन है, मेहनत की बजाय मोहब्बत के झूले में झूलना, मेहनत की बजाय मोहब्बत के झूले में झूलना ही श्रेष्ठ भाग्यवान की निशानी है। लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए पॉइंट है, जैसे लौकिक रीति से कोई किसके स्नेह में लवलीन होता है तो चेहरे से, नैनों से, वाणी से अनुभव होता है कि यह लवलीन है, आशिक है। ऐसे आपके अंदर बाप का स्नेह, निराकार शिव बाबा का स्नेह इमर्ज हो तो आपके बोल औरों को भी स्नेह में घायल कर देंगे। ऐसे स्नेह आपके हों बाबा की याद में जो औरों को भी घायल कर देंगे। ओम शांति।